अर्थर रिम्बाडेल लेखाया एचलिपिन्दे भाली एई कोबिताटी आमादेल परा होयेगा छे। एई बाराम्रा एई कोबिताटे केई कीछु छोटो प्रोष्णों कोडबू। Who is the writer of the poem एचलिपिन्दे भाली? एचलिपिन्दे भाली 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 की धरोनेर कोबिताः एचलिपिन्दे भाली एचलिपिन्दे थीम टाकी, मेन विशाय गुस्तु टाकी, futility of war is the main theme of the poem, आचले पिन दावाली, अथ जुथेर ब्यात्तो ता, जुथेर निशाम्षता इटाई अचले पिन दावाली, कोभी ताटीर, मूल बख, तो बबा, मूल थीम, how does the very young soldier lie, जुबक सोयनिक्टा की भावे शुए आचे, the very young soldier lies with his mouth slightly open, जुबक सोयनिक्टा की तार मूग्टा इसत हां करे, what is the under young soldier's head, जुबक सोयनिक्टार माथार निचे की आचे, there is a pillow made of fun under the young soldier's head, अथ जुबक सोयनिक्टार माथार निचे की आचे, आच्टा फानेर तो इरी बालीश, अथ फानेर गोछा, बालीश तो बोलेगी चोहे ना, फानेर, तो फानेर गोछा, where does the soldier lie asleep, अथ शुएनिक्टा कोथा घुम्टा अबस्ताया आचे, the soldier lies asleep, stretches in the heavy undergold, in a sun-bated valley, अथ रेक्टे सुजोस ना तो उपोत्ता काई, जे खाने जोबचार बड़ा होयेचे, शेह जोबचार मोदे निजेके ब्रिस्ती तो कोड़े रेखे दियेचे, soldier तो घुम्टा अबस्ताया, अथ उई जाएगा, जेगन जोपाचे, जेगन जोपेन मोदे घुम्टा अबस्ताया आछे, डेस्काइब दे बेड अन फीच दे सुल्जा लाइसस्लीब, अथ शेह बिछनाटर मढ़ना को ते बोल्चे, जेह बिछनाटर ते सुल्जा आटरस शोईनिक ती घुम्टा अबस्ताया आछे, The bed on which the soldier lies asleep is warm, green and sun-soaked जे बीचनाटाएं गुमचे शेटा की उसनो सोबूच एबं सुजुस्ता तो Where does the soldier's feet lie? अक्तो सोयनी के पागुलो कोथा ये साहीतो आछे The soldier's feet lie rested in a patch of wildflowers अर दल बोन्नो एक गुच्छो बोन्नो फुलेर उपोर सोयनी के पाटा रोहे छे How is the smile of the young soldier described in the poem? अथात एई सोयनी के हाशी टा की रखम बन्नो ना गरहे छो कोवीता In the poem, young soldier's smile as described is gentle and innocent like that of an infant अथात सोयनी के हाशी टा की खुबी नम्रो एबं एक्टा सीशूर मतो नी निर्माल With what prayer does the poet appeal nature? अथात कोभी प्रोकिती मां के की पार्थना करेचे The poet appeal mother nature to keep the pale sick soldier warm कोभी एकने मां प्रोकिती मां के पार्थना करेचे जे जानो ओई बीबर नो सीर नो सोयनीक्ती के उस्णो राखे The humming insect don't disturb him. Why? अथा गुण्जन्रत पत्तों गोडा क्यानो ताके बिरोक्तो कोत्त पार्वेना? The humming insect don't disturb him because he is dead. ताके बिरोक्तो कोत्त पार्वेना? कारण शेहलो मितो Where is the soldier's one hand kept? सोयनीक्ती हात कोथा राखाया चे? The soldier's one hand is kept on his breast. एक्ता हात ताल भूके रूपर राखाया चे. What do the two red holes indicate? अथा दुटो लाल ओजे गोला जाता गट्टो शेलो चेता की संकेत बहन कोचे? The two red holes indicate that the soldier is dead, being wounded by two blood-ridden cells. एक्तो लाल गोला जेता इंदिगेट कोचे की जेतार भूकेर मोचे दुटो खटो होचे की खटो टा होचे की बूलेट हैं ताला. How does the stream follow through the valley? अथा उपद्टाकर मोच्दो दिये नोदीटी की भावे पोभाईतो होचे? The stream follows slowly through the valley. नोदीटी सांतो भावे पोभाईतो होचे वैली रुपद्टी अथा उपद्टाकर उपद्दी. अथा उपद्टाकर उपद्टाकर उपद्टा सेलिबिन दे वैली एक्टा जुबक स्वैनिक और आचे विपातो काई घुमोंता होचे याचे. Why does the poet asks nature to keep the slipper warm? अथा जे घुमोंता होचे याचे ताके कैनो उस्नो राक्ते बोलेचे? the poet asks nature to keep the sleeper warm because he is afraid that the sleeper may catch cold in the open air how does the stream look like long stands of silver he may catch cold why does the poets fear so because the soldier is sleeping under the open air what does the phrase suns of bait suggest the phrase suns of bait suggests that the valley gets the warm rays of sun and less vegetation grows there abundantly evidently